शेहर के वेस्ततम माने जाने वाले काकड़ी ले आउट में आज सुबह फिर एक चोरी का मामला उजागर हुआ जिसमें शेहर में बढ़ती चोरी की वारदातों से शेहरवासी अपने आपको असुरक्षित महसूस करने लगे हैं काकड़ी ले आउट निमासी विठ्छल बोडे के घर का ताला सुबह आस पड़ोसियों को दिखाई देने पर इसके जानकारी बोडे को और स्थानिक पुलिस को दी गई प्राप्त जानकारी के नुसार विठ्छल बोडे 22 जून की शाम घर को ताला लगा कर कुछ काम से खापा गय हुए थी उसी रात अग्या चोरों ने उनके घर का ताला तोड़ कर गोदरिच के लमारी तथा अन्यस्थान से करीब चार तुले सोनी के आभूशन साथी 40,000 रुपे नकत पर हाथ साफ कर फरार हो गए गौर तलब रहे कि शहर में हो रही चोरी के वारदातों से शहरवासियों के रातों की नींद और दिन का चैन कायब हो रहा है पता नहीं कब कहा और किस घर में चोरी हो जाए कहा नहीं जा सकता तो वहीं दूसरी और चोरों के होसले इतने बढ़ गए हैं कि वे घनी बस्तियों में भी आसानी से चोरी की घटना को अंचाम देने लगे हैं शहर में बढ़ती चोरी की घटाओं ने जहां शहर की चाक चौबन सुरक्षा की पोल खोल दी तो वहीं पुलीस की रातरी गश्त पर भी सवालिया निशान लगा दिया है अक्सर चोरी उनी घरों में हो रही है जहां ताले पड़े हैं इसका मतलब कोई तो घर का भीदी है या शहर के गली कुछडों के बड़े प्रमान पर रेकी हो रही है जो शहर की आंतरिक सुरक्षा ही तो काफी घा तक सिद्ध हो सकता है बिरो रिपोर्ट सामनेर